सिर्फ पड़ोसियों के ही नहीं है। जैसा ओली जी ने कहा, इतिहास और भूगोल ने हमें प्रकृति, परिवार, भाषा, संस्कृति, प्रगति और न जाने कितने धागों से जोड़ा है। और इसलिए हम दोनों देशों के बीच अच्छी कनेक्टिविटी हमारे जीवन को और नजदीक से जोड़ती है और हमारे दिलों के बीच नए रास्ते खोलती है। कनेक्टिविटी न सिर्फ देश के बल्कि पूरे क्षेत्र के विकास के लिए एक कैटलिस्ट का काम करती है। नेबरहुड में मैं सारे मित्र देशों के साथ आवागमन को सरल और सुचारू बनाने और हमारे बीच व्यापार, संस्कृति, शिक्षा इत्यादि सभी क्षेत्रों में संपर्क को और सुगम बनाने के लिए भारत प्रतिबद्ध है। भारत और Nepal कई क्रॉस बॉर्डर कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट्स जैसे रोड, रेल और ट्रांसमिशन लाइन पर काम कर रहे हैं। हमारे देशों के बीच सीमा के प्रमुख स्थानों पर Integrated Check-Post आपसी व्यापार और आवागमन को बहुत सुविधाजनक बना रही है। एक्सेलेंसी, आईसीपी बनाने के प्रथम चरण में हमने बीरगंज और विराटनगर में आईसीपी के विकास का निर्णय लिया था। बीरगंज की आईसीपी का हमने 2018 में उद्घाटन किया और अब विराटनगर में भी आईसीपी का शुरू हो जाना हम सब के लिए बहुत हर्ष का विषय है। भारत की और रक्सोल और जोगबनी में पहले से ही यह सुविधा उपलब्ध है। मुझे पूरा विश्वास है कि आने वाले वर्षों में हम ऐसी और कई आधुनिक सुविधाओं का विकास करेंगे। एक्सेलेंसी, 2015 का भूकंप एक दर्दनाक हादसा था। भूकंप जैसी प्राकृतिक आपदाएं मनुष्य की दृढ़ता और निश्चय की परीक्षा लेती है। हर भारतीय को गर्व है कि इस त्रासदी के दुखद परिणामों का सामना हमारे नेपाली भाइयों और बहनों के साहस के साथ किया।
बचाव और सहायता में फर्स्ट रिस्पॉन्डर की सक्रिय भूमिका के बाद भारत पुनर्निर्माण में अपने नेपाली साथियों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा रहा है। निकटतम पड़ोसी और मित्र के नाते यह हमारा कर्तव्य था और इसलिए गोरखा और नुवाकोट जिलों में घरों के पुनर्निर्माण में अच्छी प्रोग्रेस देखकर मुझे बहुत संतोष मिला। हमारी कोशिश रही है कि हम इन घरों को बिल्ड बैक बेटर के सिद्धांत पर बनाएंगे और अर्थक्वेक रेजिलिएंट टेक्निक्स इसके इस्तेमाल से ये मजबूत और टिकाऊ बने। Coalition for disaster resilient infrastructure को लॉन्च करने में भारत का उद्देश्य इंफ्रास्ट्रक्चर पर प्राकृतिक आपदाओं के प्रभाव को कम करना है। यह बहुत संतोष का विषय है कि भारत Nepal सहयोग के अंतर्गत पचास हजार में से पैंतालीस हजार घरों का निर्माण हो चुका है। हमारी आशा है कि बाकी घरों का निर्माण भी शीघ्र पूरा होगा और इन घरों को नेपाली भाइयों और बहनों को जल्दी ही समर्पित किया जाएगा। अन्नपूर्णा रेंज में पिछले हफ्ते अवलांच से हुई हानि के लिए मैं संवेदना व्यक्त करता हूं और खोए हुए व्यक्तियों की कुशलता और उनके शीघ्र पता लगाने की कामना करता हूं। एक्सेलेंसी, आपके सहयोग से बीते कई वर्षों में भारत Nepal संबंधों में अभूतपूर्व प्रगति देखने को मिली है। हमारा सहयोग और विकास की पार्टनरशिप तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। साथ ही हमने कई नए क्षेत्रों में भी सहयोग शुरू किया है। मेरी कामना है कि नए वर्ष में आपके सहयोग और समर्थन से हम अपने संबंधों को और ऊंचाई पर ले जाएं और यह नया दशक भारत Nepal संबंधों का स्वर्णिम दशक बने। एक बार फिर आपके अच्छे स्वास्थ्य और सभी सफलता के लिए आपको शुभकामनाएं देता हूं। आपने मुझे जो निमंत्रण दिया, मैं गर्व महसूस करता हूं और एक मित्र के नाते।
देशों के बीच आना जाना आसान, पीएम मोदी का ये बयान। Integrated Check-Post का उद्घाटन के पीएम के साथ किया गया, तो Nepal के पीएम के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए दोनों देशों के नई दोस्ती की पहल।